स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। नमस्कार, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बीटीसी यानी कि डीएलएड 2015 और 16 के ड्यूरेशन में जो संस्कृत का विषय के तहत जो प्रश्न पत्र हुआ था, उनके कुछ क्वेश्चंस के बारे में देखेंगे, उनके आंसर्स को भी अपने इस वीडियो में हम जानेंगे। तो डीएलएड 2015 और 16 संस्कृत विषय से जो प्रश्न था 2015 में पूछा गया था, इसमें क्वेश्चन ये था कि आसपास की कोई चार वस्तुओं व पक्षियों का संस्कृत में नाम लिखिए। तो इसमें आपको वस्तुओं, कोई थिंग्स की बात हो रही है या पक्षियों की बात, यानी कि अगर कोई बर्ड्स वगैरह है उसमें तो उनका जो है कोई भी चार हो, उनके नाम को जो है संस्कृत में लिखना था। तो यहाँ पर मैंने जो है कुछ वस्तुएँ के उसमें जो है चार लिखे हुए हैं और जो पक्षी के नाम है उनको भी जो है चार इसमें लिखा हुआ है। तो सबसे पहले इसमें लिखा है मैंने कुत्ता, जो उसको कुकराह बोलते हैं, कुकुराह करके, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो है उन जो वस्तुएँ हैं वो भी तैयार होगा, साथ से साथ ही साथ आपको जो है जो जानवर के नाम है, जो अगर मैं बात करूँ पशुओं के नाम, तो वो भी आपके तैयार होते चलेंगे। अगर दो वस्तु में नीचे मैंने यहाँ पर जो है फलों के नाम लिखे हैं तो वो भी साथ में आपका तैयार होता चलेगा। तो इसमें सबसे पहले कुत्ता का कुकुरा है, दूसरा दिया हुआ है गाय। गाय को संस्कृत में धेनु या गौ करके बोलते हैं। हिंदी में जो शब्द है वो गौ है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है अनुस्वार लगा देना है तो गौ हो जाएगा ये। नेक्स्ट है इसमें सेब। सेब को जो है संस्कृत में सेवम बोलते हैं। अगला चौथा जो दिया हुआ है वो है अनार, यानी कि दाड़िमम। माँ के नीचे इसमें जो है हलंत लगा हुआ है, ये चीज ध्यान रहे। तो ये तो बात हो गई वस्तुओं के उसमें जो है। अगर हम बा, बात करूँ जो है पक्षियों के नाम जो है चार और उनका संस्कृत में क्या होगा जो है, तो इसमें पहला दिया हुआ है कौवा। तो कौवा को हम काका बोलते हैं, काक बोलते हैं, हिंदी शब्द है। और अगर मैं यहाँ पर अनुस्वार लगा दे रहा हूँ तो ये काका हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें दिया हुआ दूसरा मोर, मोर को बोलते हैं मयूरह। नेक्स्ट है इसमें तीसरा जो है वो हंस है, हंस को गरालाह बोलते हैं। गराल हिंदी शब्द है, गरालाह, तो गरालाह का जो हिंदी मतलब है वो हंस होता है। नेक्स्ट इसमें जो चौथा दिया है तोता। तोता को संस्कृत में कीरा भी बोलते हैं और शुका भी बोलते हैं। शुक करके होता है तो शुका हो जाएगा इसमें और कीरा हो जाएगा तो तोता हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं जो सवाल संख्या दो है इसमें प्रश्न दूसरा, इसमें दिया है कि संस्कृत में चार पशुओं के नाम बताने थे। 2015 में ही ये पूछा गया था। तो पशुओं के नाम इसमें हम देखते हैं जो है सबसे पहला मैंने लिखा है घोड़ा। घोड़ा को अश्वह बोलते हैं या अरवन करके भी बोलते हैं, ना के नीचे इसमें जो है हलंत लगा हुआ है, अरवन। नेक्स्ट इसमें दूसरा लिखा है गधा। गधा को हम बोलते हैं गर्दभा।
तीसरा है बकरा बकरा को अजह बोलते हैं। याद रहे, अगर मेल है, बकरा मेल है तो अजह होगा, अगर वही फीमेल बकरी की अगर बात हो रही है तो वो हम लोग अजा लिखेंगे उसको, ठीक है। नेक्स्ट इसमें चौथा देखते हैं, भैंस, उसको बोलेंगे महिषी। ही अगला इसमें दिया हुआ है प्रश्न संख्या तीन, जो पूछा गया था वर्ष 2016 में, इसमें था कि पाँच वस्तुओं या पशुओं या पक्षियों का जो है संस्कृत में नाम बताइए। तो इसमें देखते हैं, सबसे पहले जो लिखा हुआ है इसमें कोयल। कोयल को जो है संस्कृत में जो है कोकिला बोलते हैं, दूसरा है हिरण, यानी कि मृगह, मृग बोलते हैं हिंदी शब्द। मृगा हो जाएगा तो उसका मतलब हिंदी मतलब होता है हिरण। अगला अगला इसमें दिया हुआ है बकरी में, जो मैंने अभी बकरा बात किया था तो अजा था, यहाँ पर जब बकरी है तो अजा हो जाएगा, ठीक है। कोई इसमें अनुस्वार नहीं लगा हुआ है। चौथा इसमें पेड़ दिया है, पेड़ को वृक्षा बोलते हैं, वृक्ष से वृक्षा बना हुआ है। पांचवा जो है लड्डू, इसको मोदका बोलते हैं संस्कृत में। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या चार 2015 का सवाल इसमें था कि नकुलह, कीरह, अरवन और लूता, साथ में एक असंधिका शब्द भी है इसमें, इनमें से तीन का जो है अर्थ बताना था। तो मैंने यहाँ पर चार के अर्थ बता दिए हैं आपको, यहाँ से आप चार के अर्थ देख सकते हैं। तो जो नकुला है उसको हिंदी में नेवला बोलते हैं। कीरह मतलब तोता, अभी मैंने ऊपर बताया कीरह या शुकह का जो हिंदी अर्थ होता है वो तोता होता है। अरवन का मैंने बताया था घोड़ा, ठीक है, घोड़ा जैसे जो अश्वा भी घोड़ा होता है और अरवन मतलब भी घोड़ा होता है। चौथा जो शब्द इसमें दिया है लूता, लूता को जो हिंदी मतलब है वो है मकड़ी या चींटी। तो ये बात हुई प्रश्न संख्या चार की। आगे देखते हैं इसमें जो पांचवा दिया है, इसमें पूछा था कि मकराह, दूसरा है सारिका और तीसरा है मराला और चौथा दिया हुआ है शशका। इनको जो है इनमें से किन्हीं दो शब्दों का अर्थ बताना था हिंदी में कि इनका अर्थ हिंदी में क्या होगा। तो यहाँ पर जो मकराह है उसका जो हिंदी मतलब होता है वो है घड़ियाल। दूसरा दिया हुआ है मरालह, मरालह मतलब हंस होता है जिसको हम बत्तख बोलते हैं, ठीक है, हंस या बत्तख, मरालह। तीसरा इसमें है सारिका। दो शब्द पूछे थे मैंने यहाँ पर चारों के अर्थ बताए हुए हैं। तो जो सारिका शब्द है वो बताता है मैना को। जो लास्ट इसमें चौथा दिया है वो है शशका यानी खरगोश। तो ये थे जो है इन शब्दों का हिंदी में मतलब। आगे इसमें जो प्रश्न संख्या छह है इसमें था कि चार फलों के नाम संस्कृत में लिखिए। तो यहाँ पर जो है आपकी सुविधा के लिए अगर मैं बात करूँ तो कम से कम दस फलों के नाम मैंने लिख दिए हैं, जो आप इस इनमें से आपको जो भी इजी लग रहा हो संस्कृत में और हिंदी में उसको आप याद कर सकते हैं। तो सबसे पहला इसमें लिखा हुआ है अंगूर, अंगूर को द्राक्षा बोलते हैं। दूसरा है ककड़ी, याद रहे अभी तक हम लोगों को लगता होगा कि ककड़ी, तरबूज और ये अगर मैं सिंघाड़ा की बात करूँ, ये सारी चीजें जो है एक सब्जियों में या उनमें गिना जाएगा, लेकिन ध्यान रहे ये सब के सब फलों में आते हैं, फ्रूट्स में आते हैं, काउंट होते हैं। तो ककड़ी अगर है तो उसको बोल दें कि कर्कटिका, करकटिका या करकटिका। नेक्स्ट इसमें तीसरा दिया हुआ है सेब यानी कि सेवम। चौथा है तरबूज, तरबूज को संस्कृत में कालिंदम बोलते हैं। पांचवा दिया है नारंगी या संतरा, उसको हम लोग नारंगम कहते हैं।
सिक्स्थ जो है वो है सिंगाड़ा, इसको हम बोलते हैं श्रृंगाटक, श्रृंगाटक। सातवां जो है वो है कमरख, कमरख को कमरक्षम बोलते हैं। अगर आठवें की बात करें, इसमें केला है, केला को कदली फलम बोलते हैं। नेक्स्ट है बेर, नौ नंबर पे बेर को बोलते हैं बदरी फलम। केला है कदली, कदली फलम और बेर जो है वो है बदरी फलम। दस नंबर पे है खरबूजा, खरबूजा जो होता है वो होता है खरबुजम। तो इस तरीके से इसमें आ, जो ये वीडियो था इसमें हमने देखा कि प्रश्न एक से लेकर के छह तक के 2015 और 16 के ड्यूरेशन में संस्कृत में जो सवाल पूछे गए थे। अगले वीडियोस में कुछ ऐसे ही सवालों को लेकर के और उनके उत्तर को लेकर के फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।